हेलो दोस्तों, यह है Stock Market Paradise. करंटली अगर आप देखोगे मार्केट में बहुत सारे आईपीओ आ रहे हैं और मैं वीडियो बना देता हूं सभी आईपीओ की कंपनी के बारे में, किस तरीके से आपको कंपनी देखने को मिलती है। जैसे कि लास्ट वीडियो मैंने बनाई है जो कि आपको देखने को मिलेगी मेड प्लस हेल्थ आईपीओ की, और ये आईपीओ आपको जल्दी देखने को मिलने वाला है। सब कुछ मैंने डिटेल में डिस्कस किया है, कंपनी किस तरीके से देखने को मिलती है, फाइनेंशियल कैसे है company, all over the year company ने कितना प्रॉफिट किया है, लास्ट फाइव इयर्स का हमने डेटा देखा है, तो सब कुछ मैंने डिस्कस किया है। आप जाके देख लेना मेड प्लस आईपीओ की वीडियो किस तरीके से आपको कंपनी देखने को मिलती है। आज हम बात करेंगे सभी आईपीओ की GMP की और किस तरीके से सब्सक्रिप्शन या स्टेटस अलॉटमेंट आपको देखने को मिला है, सब कुछ हम कवर करेंगे। अगर बात करें एक एक से सभी आईपीओ की, तो पहले आप देखोगे tega industries IPO, ये आईपीओ क्लोज हो चुका है और आपको रिफंड भी मिल चुका होगा, डीमैट अकाउंट में क्रेडिट भी कर दिए गए होंगे शेयर्स। जो आपको लिस्टिंग देखने को मिलेगी ये मंडे को दिन आपको देखने को मिलने वाली है, तो आपको तैयार रहना है। साढ़े नौ से साढ़े दस बजे के बीच में आपको कभी भी ये लिस्टिंग देखने को मिल सकती है tega industries IPO की। अगर आपको अभी तक अपना रिफंड नहीं मिला है तो थोड़ा इंतज़ार कीजिएगा, आपको रिफंड भी आज के दिन मिल जाएगा। बात करें अगर tega industries IPO की GMP की, तो करंटली आज के दिन अगर आप देखोगे तो जो GMP चल रहा है तीन सौ रुपये चल रहा है, जो कि लास्ट तीन दिन से कांस्टेंट ये रहा है। आपको तीन सौ रुपये ही देखने को मिल रहा है लास्ट तीन दिन से। लेकिन ये जो GMP है ये आपको तीन सौ रुपये देखने को तो मिल रहा है, लेकिन जब आप लिस्टिंग देखोगे तो पाँच सौ प्लस तो आप लिस्टिंग देखने ही वाले हो GMP में। और अगर आपका क्वेश्चन है tega industries IPO को मैं आपको क्या करना है, क्या आपको लिस्टिंग गेन बुक कर लेना चाहिए, तो मेरा आंसर है येस, आपको लिस्टिंग गेन बुक करके निकल जाना चाहिए। थोड़ा सा आपको यहाँ पे अगर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी तो थोड़ा सा जो शेयर हैं वो नीचे आपको देखने को मिल सकते हैं, तो आप लिस्टिंग गेन बुक करके निकल जाइएगा, बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट मिल रहा है। उसके बाद हम देखेंगे जब क्वार्टर रिजल्ट आएगा तब हम देखेंगे लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे व्यू बनाएंगे किस तरीके से फिर हमें लॉन्ग टर्म रहना है। तो अभी आप लिस्टिंग गेन बुक करके निकल जाइएगा tega industries IPO में। बात करें अगर अगले आईपीओ की, anand rathi ipo, ये आप देख रहे होंगे, इस रिफंड आपको मिल गया होगा कल के दिन, और तेरह तारीख को यानी कि मंडे के दिन आपके जो शेयर्स हैं डीमैट डीमैट अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे। और लिस्टिंग आपको चौदह दिसंबर को देखने को मिलने वाली है, यानी कि ट्यूसडे को आपको लिस्टिंग देखने को मिलने वाली है। तो आज आ, कल आपको रिफंड मिल गया होगा और परसों आपको जो शेयर्स हैं आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे। अगर anand rathi ipo की GMP की बात करें तो करेंटली आप देखोगे कल रात के दिन ये पचास रुपये GMP चल रहा है, जो कि बीस रुपये का इसमें इंक्रीमेंट देखा गया। हालांकि बहुत अच्छा आपको ये आईपीओ देखने को नहीं मिला है, लेकिन लिस्टिंग आते आते कितना आपको GMP देखने को मिलने वाला है। और अभी तो फ़िलहाल आईपीओ का जो GMP है वो बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, क्योंकि इतना तो आईपीओ जब लिस्ट होगा उतना जो शेयर्स हैं वो नीचे चले जाएंगे, तो ये फिर आपको डिस्काउंट में भी देखने को मिल सकता है। अगर बात करें अगले आईपीओ की, तो ये आपको rate gain travel technology IPO देखने को मिल रहा है और इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग डेट निकल चुकी है।
अगर बात करें रिफंड की तो ये आपको पंद्रह दिसंबर को मिलेगा। शेयर के अलॉटमेंट है ये आपको चौदह दिसंबर को पता चलेंगे कि आपको आईपीओ अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है। डीमेट अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे शेयर सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को और लिस्टिंग आपको सत्रह दिसंबर को देखने को मिलने वाली है। तो आपको तैयार रहना है साढ़े नौ से साढ़े दस के बीच, क्योंकि जो लिस्टिंग है वो आपको इसी टाइम में देखने को मिलती है। अगर बात करें rate gain IPO GMP की तो ये आप देखोगे कल रात के दिन ये साठ रुपये चल रहा है, यानी कि फिर से इसमें बीस रुपये का डिक्रीमेंट देखा गया है। हाईएस्ट जो GMP गया था RateGain IPO का ये एक सौ तीस रुपये गया था, तो अब ये साठ रुपये पे आपको देखने को मिल रहा है, ऑलमोस्ट हाफ हो चुका है। तो ये आपको थोड़ा सा GMP इसमें अच्छा देखने को नहीं मिलता है। हालांकि अगर हम देखेंगे सब्सक्राइब किस तरीके से किया गया है इस आईपीओ को, तो आप यहाँ पे देखिए डेटा जो है आपको थर्ड डे के दिन ही अच्छा देखने को मिला है। अगर बात करें डे फर्स्ट डे सेकंड की तो यहाँ पे बहुत अच्छा डेटा देखने को नहीं मिला है। हालांकि एनआईआई ने बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब किया है और रिटेलर्स ने भी बहुत कम सब्सक्राइब किया है एज कंपेयर टू एनआईआई। अब आप देखोगे क्यूआईबी और एनआईआई बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कर रहे हैं हर एक आईपीओ को, क्योंकि ये जानते हैं कि लिस्टिंग गेन बुक करके हमें निकलना है, उसके लिए हम किसी भी आईपीओ में एप्लीकेशन कर सकते हैं। भाई पे अगर आप रिटेलर्स देखोगे तो ये तो डे फर्स्ट के दिन ही कोटा पूरा कर चुके थे, डे टू के दिन भी ये बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब हुआ था और डे थ्री के दिन भी आपको अच्छा खासा सब्सक्राइब देखने को मिला था। तो जो GMP है फिलहाल ये थोड़ा आपको नीचे देखने को मिल रहा है। हालांकि देखेंगे कि लिस्टिंग आते आते इसका जो GMP है वो ऊपर जाता है या नहीं। MapMyIndia IPO की ये बात करें तो नाइन्थ ऑफ दिसंबर को ओपन हुआ था कल, अगर आपने एप्लीकेशन नहीं किया है तो मंडे के दिन भी आपके पास चांस है। थर्टीन ऑफ दिसंबर को ये क्लोज हो रहा है। प्राइस बैंड जो रखा गया है एक हज़ार रुपये, एक हज़ार तैंतीस रुपये हायर प्राइस है। फ्रेश इशू इसमें आपको देखने को नहीं मिल रहा है। टोटली ये ऑफर फॉर सेल है, जो कि टोटल साइज आप देखोगे दस सौ उनतालीस करोड़ का है। अगर फेस वैल्यू की बात करें, एक शेयर की फेस वैल्यू दो रुपये है और पैंतीस परसेंट एलोकेशन, यानी कि चांसेस आपके अच्छे हैं इसमें अलॉटमेंट के। लिस्टिंग एनएसई और बीएसई दोनों पर आपको देखने को मिलने वाली है। अगर बात करें मैप माई इंडिया के GMP की, तो करंटली अगर आप देखोगे जो GMP चल रहा है ये नौ सौ रुपये चल रहा है, यानी कि टू एक्स मनी तो आपकी होने ही वाली है। और ये आपको मंडे के दिन तो देखने ही वाली है, टू एक्स मनी आपकी हो जाएगी। एक हज़ार रुपये जो प्राइस बैंड रखा गया है उसको तो ये टच करने ही वाला है। डेढ़ सौ रुपये का आईपीओ में GMP इंक्रीमेंट होता है तो बहुत ही शानदार यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। बात करें अगर अगले आईपीओ की, metro brands IPO, इसकी जो ओपनिंग थी कल से हो चुकी है और आपके पास मंडे और ट्यूसडे टाइम है अगर आप इस आईपीओ में एप्लीकेशन करना चाहते हैं। मेट्रो ब्रांड्स के ऊपर मैंने अच्छे डिटेल में सबको आपको बताया किस तरीके से कंपनी आपको देखने को मिलती है, आप जाके वीडियो देख सकते हो, जिससे कि कोई भी कंफ्यूजन आपको ना रहे किस तरीके से कंपनी देखने को मिलती है।
प्राइस बैंड अगर जो रखा गया है चार सौ पचासी लोअर प्राइस, पाँच सौ रुपये हायर प्राइस। फ्रेश इश्यू दो सौ पंचानवे करोड़ का, ऑफर फॉर सेल इसमें आप देखोगे दस सौ बहत्तर करोड़ का, यानी कि टोटल आईपीओ साइज जो होता है तेरह सौ सड़सठ करोड़ का। फेस वैल्यू एक शेयर की पाँच रुपये, रिटेल एलोकेशन पैंतीस परसेंट, यानी कि चांसेस आपके अच्छे हैं अलॉटमेंट के। अगर आप अपनी आईडी, अपनी फैमिली मेम्बर्स की, सिबलिंग की आईडी से अगर एप्लीकेशन करते हो तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं आपको आईपीओ अलॉटमेंट के। लिस्टिंग एनएसई और बीएसई दोनों पर आपको देखने को मिलने वाली है। अगर बात करें metro brands IPO के GMP की, तो ये आप देखोगे करंटली जो GMP चल रहा है इसका नब्बे रुपये चल रहा है, दस रुपये का इसमें आपको डिक्रीमेंट देखने को मिलेगा। हालांकि मेट्रो ब्रांड का जो आईपीओ है इसका जो GMP है ये बढ़ता ही आपको नज़र आएगा। अगर जिस तरीके से सब्सक्रिप्शन होगा उसी तरीके से आप इसमें GMP देख पाओगे। हालांकि मेट्रो ब्रांड कंपनी किस तरीके से आपको देखने को मिलती है, क्या आपको शॉर्ट टर्म के लिए इसमें रहना है, लिस्टिंग गेन बुक करना है या लॉन्ग टर्म रहना है, सब कुछ मैंने आपको वीडियो में समझाया है। डिटेल में मैंने वीडियो बनाई है मेट्रो ब्रांड्स कंपनी के ऊपर, तो आप जाके मेट्रो ब्रांड्स के ऊपर पूरा डिटेल में एनालिसिस देख सकते हो जो मैंने किया हुआ है। बात करें अगर अगले आईपीओ की, तो ये आपको medplus IPO देखने को मिलता है। थर्टीन ऑफ दिसंबर से फिफ्टीन ऑफ दिसंबर तक ये आप एप्लीकेशन कर सकते हो। प्राइस बैंड जो रखा गया है सात सौ अस्सी रुपये लोअर प्राइस, सात सौ छियानवे हायर प्राइस। फ्रेश इशू इसमें छः सौ करोड़ का है और ऑफर फॉर सेल इसमें सात सौ अंठानवे करोड़ का है। टोटल आईपीओ साइज देखेंगे तो तेरह सौ अंठानवे करोड़ का हो जाता है। फेस वैल्यू एक शेयर की दो रुपये और रिटेल एलोकेशन पैंतीस परसेंट है। बहुत ही शानदार आपको रिटेल एलोकेशन देखने को मिलती है। अगर आप सभी आईडी से एप्लीकेशन कर देते हो तो आपके चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। लिस्टिंग एनएसई और बीएसई दोनों पर आपको देखने को मिलेगी। medplus IPO के बारे में मैंने वीडियो बना के अपलोड कर दिया, आप जाके देख सकते हो, मैंने इस डिटेल में समझा हुआ है medplus IPO या medplus कंपनी किस तरीके से आपको देखने को मिलती है, लास्ट थ्री इयर्स में डेटा कैसा रहा है medplus कंपनी का और क्या इसने प्रॉफिट जनरेट किया या लॉस जनरेट किया, तो सब कुछ मैंने डिटेल में आपको बताया। आप जाके वीडियो देख लेना, जिससे कि आपके सारे डाउट दूर हो जाएं कि आपको एप्लीकेशन करनी चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए या नहीं करनी चाहिए। बात करें अगर medplus IPO की GMP की, तो ये आप देखोगे GMP जो चल रहा है तीन सौ रुपये चल रहा है और बहुत ही शानदार इसका GMP चल रहा है एज़ कंपेयर टू अगर हम देखें प्राइस बैंड। प्राइस बैंड अगर आप यहाँ पे देखोगे चार सौ सात सौ अस्सी रुपये का देखने को मिल रहा है और जो GMP चल रहा है तीन सौ रुपये का चल रहा है, यानी कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप देखोगे फिफ्टी परसेंट तो आप यहाँ पे जी प्राइस बैंड का परसेंटेज तो आपको GMP देखने को मिल ही रहा है। और हो सकता है आने वाले टाइम में ये आपको टू एक्स मनी भी करके दे दे, तो इसके लिए इंतजार करना होगा। हालांकि कंपनी बहुत अच्छी आपको देखने को मिलती है, आप जाके वीडियो देखो, समझो किस तरीके से आपको लॉन्ग टर्म के लिए रहना चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए, या फिर लिस्टिंग एंड बुक करके निकल जाना चाहिए। बात करें अगर आप अगले, अगले आईपीओ की, तो ये आपको देखने को मिलता है DATA PATTERN IPO और इसके बारे में मैं वीडियो आज बना दूंगा। ये चौदह दिसंबर को ओपन होता है और सिक्सटीन दिसंबर को आप इसमें एप्लीकेशन कर सकते हो, तो ये इसके टाइम के बीच में आप एप्लीकेशन कर सकते हो। प्राइस बैंड जो रखा गया है पाँच सौ पचपन रुपये लोअर प्राइस, पाँच सौ पचासी रुपये हायर प्राइस।
फ्रेश इशू इसमें 240 करोड़ का है और ऑफर फॉर सेल देखें तो 348 करोड़ का है। दोनों को अगर प्लस कर देंगे तो टोटल आईपीओ साइज है 588 करोड़ का। फेस वैल्यू एक शेयर की दो रुपये है और रिटेल एलोकेशन 35 परसेंट आपको देखने को मिलती है। जब भी आप देखोगे ऑफर फॉर सेल होता है तो आपको रिटेल एलोकेशन अच्छी देखने को मिलती है। लिस्टिंग एनएसई और बीएसई दोनों पर आपको देखने को मिलने वाली है। बात करें अगर DATA PATTERN IPO के GMP की, तो करेंटली अगर आप देखोगे जो GMP चल रहा है चार सौ रुपये चल रहा है, बहुत ही अच्छा इसका GMP चल रहा है। प्राइस बैंड जो रखा गया था इसका पाँच सौ पचपन रुपये और जो आप देखोगे GMP चल रहा है चार सौ रुपये, दो सौ रुपये का इसमें इंक्रीमेंट देखा गया, जो कि मैसिव इंक्रीमेंट आप देखोगे किसी भी आईपीओ के GMP में। और चार सौ रुपये पे जो ट्रेड कर रहा है पाँच सौ पचपन रुपये इसकी प्राइस रखी गई है प्राइस बैंड में। तो ऑलमोस्ट आप देखोगे आपकी जो मनी है आपकी डबल एक्स होने वाली है, डबल एक्स आपकी हो जाएगी जैसे आईपीओ ओपन होता है। बात करें अगर अगले आईपीओ की तो ये आपको देखने को मिलता है श्रीराम प्रॉपर्टीज़ का आईपीओ। क्लोज डेट निकल चुकी है, अब आपको अलॉटमेंट देखने को मिलेगा फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को, रिफंड आपको देखने को मिलेगा सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को। जो शेयर्स हैं वो आपके डीमेट अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे सेवनटीन ऑफ दिसंबर को, और लिस्टिंग आपको देखने को मिलेगी ट्वेंटी ऑफ दिसंबर को। बात करें अगर श्रीराम IPO GMP की, तो करंटली अगर आप देखोगे GMP जो चल रहा है पंद्रह रुपये पे चल रहा है। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई भी नहीं थी कि क्या आपको एप्लीकेशन करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मुझे पर्सनली ये आईपीओ पसंद नहीं आया था। हालांकि जब ये लिस्ट हो जाता है उसके पहले मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा या उसके बाद आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि क्या आपको इसमें लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, या शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि श्रीराम प्रॉपर्टीज़ का हम पूरा डेटा एनालाइज करेंगे फिर से कि किस तरीके से हमें और कंपनी परफॉर्म परफॉर्मेंस दे सकती है आने वाले टाइम में। फिलहाल मुझे ये कंपनी पसंद नहीं आई तो मैंने इसमें आपको कोई भी वीडियो बना के नहीं दी कि आपको एप्लीकेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अगर बात करें अगले आईपीओ की, adani wilmar IPO, इसकी तो डेट जो है फिक्स नहीं की जा रही है, रिलीजिंग डेट ही नहीं बताई जा रही कि कब आपको ये आईपीओ ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। फिलहाल के दिन तो अब आप देखोगे GMP भी इसका क्लोज हो चुका है, क्योंकि जो लिस्टिंग है अब इसकी शायद आप देखोगे कि अभी नहीं होने वाली है, हो सकता है दो तीन हफ्ते और लग जाएं। तो अभी ऑफिशियली जो डेट है वो रिलीज नहीं की गई है। तो ये देखिए हमने सभी आईपीओ के GMP सब्सक्रिप्शन सारा स्टेटस देखा, अलॉटमेंट स्टेटस किस तरीके से देखने को मिल रहा है, सब कुछ हमने डिटेल में कवर किया। और अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं बनाया, अपने फैमिली मेम्बर्स का डीमेट अकाउंट नहीं बनाया, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। पहले आप अपने फैमिली मेम्बर्स के डीमेट अकाउंट बनाइए, जिससे कि आप जब भी एप्लीकेशन करोगे सभी आईडी से एप्लीकेशन कर दिया करो, जिससे कि अलॉटमेंट जो है आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाए, अलॉटमेंट आपको मिल ही जाए किसी ना किसी आईडी से। तो इसके लिए पहले आपको डीमेट अकाउंट खोलने हैं सभी फैमिली मेम्बर्स के, और अगर उनके पास बैंक अकाउंट नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्टॉक में आप अपना सभी का डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो।
क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा डेटा नहीं लगता है और बहुत ही ईजी से आप इसमें अपना फैमिली मेम्बर्स का डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। बहुत ही ईजी से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो और इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने के लिए कंपनी को पूरी तरह एनालाइज करना ज़रूरी है और Stock Market Paradise आपको बहुत अच्छी तरीके से एनालाइज करके देता है हर एक कंपनी की किस तरीके से ये देखने को मिलती है as compare to industry. Industry को भी एनालाइज करते हैं कि क्या इस सेक्टर में, इस इंडस्ट्री में आपको ग्रोथ दिखने वाली आने वाले टाइम में या नहीं। तो सब कुछ डिटेल में हम कवर करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना और कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो, आपकी हर एक क्वारी को मैं आंसर करता हूँ। और अगर आप इस चैनल को लगातार देखते हो तो एक ही रिक्वेस्ट है, आप फिर सब्सक्राइब भी कर देना।